Hi everyone and welcome back to my channel Fashion Funda with Poo. So आज मैं आपको बताने वाली हूँ my skin care routine for glowing skin. तो ये रूटीन बॉयज़ भी फॉलो कर सकते हैं और गर्ल्स भी फॉलो कर सकती हैं, तो ये दोनों के लिए है। तो सबसे पहले मैंने अभी मेकअप किया हुआ है, तो मैं अपना फेस अच्छे से क्लीन करूँगी। तो क्लीन करने के लिए मैं जनरली यूज़ करती हूँ Garnier का micellar water और Nivea का क्लेंजिंग मिल्क। तो आज मैं Nivea के क्लेंजिंग मिल्क से ही अपना फेस अच्छे से क्लीन करूँगी, क्योंकि मैंने थोड़ा सा हैवी मेकअप किया हुआ था। तो आपको इस तरीके से इसको अपने पूरे फेस पर लगाना है। तो क्लेंजिंग मिल्क हमारे फेस को बहुत अच्छे से क्लीन कर देता है, सारी इम्प्योरिटीज़ को बाहर निकाल देता है, जिससे हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोइंग हो जाती है। और रात को तो वैसे भी आपको अपने फेस को अच्छे से क्लीन करके सोना ही चाहिए, चाहे आपने मेकअप किया हो चाहे ना किया हो। तो इस तरीके से मैं अपने पूरे फेस पर अप्लाई करूँगी, बहुत जेंटली, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होना है आपको। तो इस तरीके से ये मेरे पूरा मेकअप अच्छे से निकाल देगा। और नेक एरिया को तो बिल्कुल भी अवॉइड नहीं करना है, इसको अच्छे से ऐसे क्लीन करना है। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी, ये मिनीसो से मैंने ख़रीदा था, तो ये वन थाउजेंड स्ट्रिप्स हैं इसमें, तो ये काफ़ी अच्छा है और बहुत ही जेंटल से ये क्लीन कर देता है। तो इस तरीके से आपको अपने पूरे फेस पर इसे लगाना है। तो मैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आप चाहें तो आप मिनीसो से इसको परचेज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी हैं। मैंने देखा है जॉनसन्स की बेबी वाइप्स से मैं पहले क्लीन करती थी तो मुझे उससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। अभी देख सकते हैं कि मेरा कितना ज़्यादा डर्ट निकला हुआ है। और इसके बाद आपको अच्छे से इसको क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद आपको टोनर लगाना है। तो अभी मेरा अच्छे से क्लीन हो गया है। उसके बाद आप देख सकते हैं कितना सारा डर्ट निकला है मेरे फेस से। उसके बाद मैं अपने फेस वॉश करूँगी। तो फेस वॉश के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ मामा अर्थ का राइस वाटर फेस वॉश। तो ये काफ़ी अच्छा फेस वॉश है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा सा ग्लो लाता है आपके फेस पे। इसमें लिखा भी है ग्लास स्किन पाने के लिए ये फेस वॉश है। बाकी बहुत ही अच्छा रिजल्ट था। तो मैं अगेन ये वाइप्स लूँगी और अपने पूरे फेस पर मैं लगाऊंगी टोनर। तो टोनर के लिए मेरे पास दो टोनर, एक बायोटिक का है और एक Nivea का है। तो आज मेरा बायोटिक का मैं यूज़ करूँगी। तो ये बायोटिक का मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, तो अभी बहुत ख़त्म भी हो चुका है, मुझे अगेन दूसरा परचेज़ करना है। तो इस तरीके से मैं अपने पूरे फेस पर डैप डैप करके इसको लगा लूँगी। तो ये क्या करता है ना, हमारे पोर्स को अच्छे से बंद कर देता है। जो हमारे पोर्स खुल जाते हैं उनको बंद कर देता है, जिससे एक्ने और पिंपल की प्रॉब्लम नहीं होती है। तो इसको सूखने के बाद मैं लगाऊंगी ये अपना, आप सीरम लगा सकते हैं या फिर मैं लगाऊंगी ये लॉरियल का Micro Essence वाटर। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, मेरे फेस के सारे इसने डार्क स्पॉट्स को रिड्यूस कर दिया, बहुत ज़्यादा अच्छा मुझे रिज़ल्ट मिला है। तो ये भी मेरा ख़त्म हो चुका है, मैं इसको भी परचेज़ करूँगी। तो इस तरीके से आप अपने पूरे फेस पर इसको लगा लीजिए एज अ सीरम। अगर आपके पास कोई बहुत अच्छा सीरम है तो आप उसको लगाइए, बट ये काफ़ी अच्छा था। अगर आपकी स्किन कॉम्बिनेशन टाइप के या फिर ऑल स्किन टाइप वालों के लिए भी ये काफ़ी अच्छा है। तो इस तरीके से मैंने पूरे फेस पर इसको लगा लिया है। इसको भी थोड़ा सा सूख जाएगा, तब तक उसको सूखने से पहले मैं लगाऊंगी लिप बाम। तो मेरा ये ब्लू हेवन का लिप बाम है। तो सारे प्रोडक्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहाँ से इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा क्यूट है, छोटू सा है। तो इसके बाद मैं लगाऊंगी सबसे ज़्यादा एसेंशियल चीज़, तो ये है मेरी अंडर आई क्रीम। तो टी एन डब्ल्यू की अंडर आई क्रीम है, इसको मैंने ऑनलाइन मंगाया था। तो इसका भी मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। तो इस तरीके से मैं लगाऊंगी ताकि आपको बिल्कुल भी डार्क सर्कल की प्रॉब्लम ना हो। वैसे तो मुझे इतनी प्रॉब्लम होती नहीं है, बट फिर भी ये अप्लाई करने से अगर हमें थोड़ी सी भी नींद की प्रॉब्लम होती है तो ये डार्क सर्कल को आने से रोक देता है और काफ़ी अच्छा इफेक्ट लाता है। अगर आपकी पफी आइज़ है ना तो पफी आइज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद मैं यूज़ करूँगी अपना पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र। तो मैं यहाँ कोई महंगी एक्सपेंसिव नाइट क्रीम नहीं लेगा लगा रही हूँ, क्योंकि कोई मतलब नहीं होता, हमें अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना होता है। तो अगर आपने अच्छा सीरम लगाया है तो बिल्कुल आप गुड टू गो हैं और ये काफ़ी अच्छा है। मैं इसको बहुत सारा यूज़ करती हूँ और बहुत बार यूज़ करती हूँ। इसके तरीके से आपको अपने फेस को मसाज करना है। थोड़ा सा मसाज करने से आपका ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है और आपके फेस पे बहुत अच्छा ग्लो आता है। तो इस तरीके से आपको पूरा रूटीन ये करना है ताकि आपके फेस पे कोई पिंपल, कोई भी एक्ने की प्रॉब्लम ना हो, कोई डार्क सर्कल्स ना हो और आपका फेस बहुत ज़्यादा अच्छा हो, ग्लोइंग हो और टाइट टाइटन हो आपकी स्किन। तो ये इस तरीके से अगर आप मसाज करती हो तो आपकी स्किन टाइट हो जाती है और काफ़ी अच्छा इफेक्ट आता है। जो आपकी लूज़ और सैगिंग स्किन होती है वो बहुत ही ज़्यादा टाइटन अप हो जाती है। तो इस तरीके से आपको करना है और ये फ़िश फेस बनाना है आपको, इससे तो आपके फेस पे बहुत ही ज़्यादा अच्छा ग्लो आ जाता है। इस तरीके से आप अपनी नोज़ को कॉन्टोर कर सकते हैं तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है इस तरीके से। तो अभी मेरा पूरा नाइट स्किन केयर रूटीन हो चुका है। मैं इसको डे में भी फॉलो करती हूँ और नाइट में भी फॉलो करती हूँ इस तरीके से। उसके बाद मैं लगाऊंगी अपना आई मास्क। तो इसको थोड़ी देर फ्रिज पे रख देना चाहिए, उसके बाद आपको लगाना, मैं इसको लगा के सोती नहीं हूँ, बट आपको इसको थोड़ी देर दस मिनट तक लगा के रखना है तो आपकी आइज़ को काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सेशन होगा। अगर आपको पफी आइज़ की प्रॉब्लम है तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर यूज़ करिए। तो मैंने इसको मिनीसो से लिया था। इसके अंदर एक नाइट एक जेल भी है। तो ये जेल क्या होता है ना, इसको आपको फ्रिज में रखना होता है। तो मैं ये जेल निकाल लेती हूँ, उसके बाद इसको फ्रिज में रख देती हूँ। फिर इसके बाद इसके अंदर डाल के मैं अपनी आँखों को अच्छे से रिलैक्स करती हूँ। तो ये काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सिंग थिंग है और बहुत ही अच्छा ग्लो लाता है। तो मैं आपको मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.